स्टार्ट पे क्लिक करते हैं। अगर FRP remove हो गई होगी तो होम स्क्रीन आ जाएगा, नहीं होगा तो वापस से रिस्टार्ट हो जाएगा गाइस। तो देखते हैं, तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पे ओनली 44 सेकेंड में FRP remove हो सकती है, जॉब डन हो गया है ओनली 44। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह कंटेंट और है, तो अगर आप फंस रहे हैं हॉनर की FRP में, तो हम आप हॉनर की FRP कैसे रिमूव करेंगे बहुत ईजिली तरीके से, तो हम यहाँ पे एक लाइव प्रैक्टिकल आपको बताने वाले हैं। बेसिकली ये जो मॉडल मैं आपको दिखाने वाला हूँ, कोई मॉडल बेस पे मत जाइएगा, ये मेरा जो बेस है हॉनर की FRP आप कैसे हटाएंगे एनी फ़ोन। अगर आपके पास हॉनर का कोई भी फ़ोन है तो उसकी FRP आप एनी कोई भी फ़ोन होगा आप उसकी कैसे उसकी FRP unlock करेंगे बहुत ईजी तरीके से। तो चलिए सबसे पहले इसमें दिखा देते हैं कि इसमें FRP लगी हुई नहीं लगी हुई गाइस। तो करते हैं एग्री, और यहाँ पे भी कर देते हैं और यहाँ पे भी एग्री कर देते हैं गाइस, और देखते हैं कि इसमें FRP लगी नहीं लगी है। फिलहाल ये हॉनर का 9 लाइट फ़ोन है, तो यहाँ पे स्किप का ऑप्शन आता ही आता है। अगर स्किप करने हम जाते हैं तो देख सकते हैं कि प्लीज़ वेरीफाई यहाँ पे Google account, please contact the internet first. तो आप इंटरनेट देने के बाद इसको गूगल अकाउंट चाहिए, मतलब इसमें FRP लगा हुआ है गाइस। तो ये हॉनर का 9 लाइट है, जैसा कि मैं बता दूं, पर बेसिकली यहाँ पे honor 9 lite नहीं, मैं यहाँ पे एनी हवाई मॉडल की FRP का मैं बताने वाला हूँ सोल्यूशन। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे हमारे नए Notification आपको तुरंत मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
You know that.
तो गाइस चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के। तो यहाँ पे अनलॉक टूल जो कि सबसे बेस्ट है, इससे पहले हम MRT से हटाते थे गाइस, पर MRT भी अभी काफ़ी दिन से अपडेट नहीं दे रहा है। तो आप बेसिकली जो अपडेटेड टूल है आप उनके साथ चले तो ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अनलॉक टूल खोला हुआ है जो कि अभी ये ट्रेंडिंग में चल रहा है गाइस। तो आप यहाँ पे किसी भी मॉडल की आप बहुत इजी तरीके से अनलॉकिंग और FRP remove कर सकते हो। तो बेसिकली अभी हम हवाई या हॉनर पे चलते हैं। तो हवाई पे हम जाएंगे तो आप देख सकते हैं गाइस, आप जितने भी इसमें मॉडल सपोर्ट है, जितने भी हवाई के मॉडल हैं लेटेस्ट से लेटेस्ट, आप उसकी अनलॉकिंग और FRP बहुत इजी तरीके से रिमूव कर सकते हैं गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये गाइस बहुत ही बेस्ट एंड बेस्ट है, जैसा कि मैं आपको बता दूं ये आपका USB 1.0 पे वर्क करता है। इसमें आप बहुत इजी तरीके से आप इसको फ्लैश भी कर सकते हैं गाइस, और यहाँ से इसकी FRP भी रिमूव कर सकते हैं। तो बेसिकली जो इसका किरिन CPU है वो इसका 659 है, हाई सिलिकॉन किरिन 659 यहाँ पे CPU है। तो आप CPU के अकॉर्डिंग आप वहाँ पे जाएंगे, गूगल में जाएंगे। तो चलिए मैं एक बार ये भी चेक करके आपको दिखा देता हूँ फुल डिटेल के साथ गाइस। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ हॉनर, जो अभी आपका मॉडल होगा उसका आपको CPU का नंबर पता कर लेना है, honor 9 lite, Honor 9 lite CPU type. तो देख सकते हैं यहाँ पे सीपीयू टाइप हम करेंगे तो जैसे आप सीपीयू करेंगे तो देखिए किरीन 659, तो हमारा स्क्रीन का 659 है। ऐसे आप एनी हवाई का पहले आप सीपीयू पता कर लीजिए गाइस, उसके बाद अपना सीपीयू यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके लिए एक ड्राइवर चाहिए आपको, यूएसबी 1.0 आपको ड्राइवर यहाँ पे होना चाहिए। और ये जो 1.0 जो पोर्ट बनाएगा गाइस, ये आपका टेस्ट पॉइंट से बनाएगा। तो चलिए मैं वो भी आपको बता देता हूँ कि आपको टेस्ट पॉइंट कहाँ से मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे ये जो टूल है बहुत ही अच्छा टूल है गाइस, क्योंकि आप यहाँ पे जाएंगे टेस्ट पॉइंट में और आप जाएंगे होनर में और यहाँ पे लिखेंगे अपना Honor, Honor 9 Lite, 9 Lite, देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा honor 9 lite. तो ये देखिए गाइस, अगर आप इसको थोड़ा सा जूम आउट करेंगे, यहाँ पे जूम इन और जूम आउट का एक मैसेज दिया गया है, तो जूम इन जूम आउट का एक मैसेज है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे आप अगर जूम करेंगे यहाँ पे तो देख सकते हैं यहाँ पे बैक पैनल है खुला हुआ है, यहाँ पे एक टेस्ट पॉइंट है। तो इसको आप ग्राउंड के साथ टच करेंगे तो आपका 1.0 पोर्ट बना लेगा गाइस। तो ये बहुत ही बेस्ट टूल है जिसमें आपको कहीं गूगल में भी जाने की जरूरत नहीं है और बहुत इजी तरीके से आप इसके टेस्ट पॉइंट को भी फाइंड कर सकते हैं। मतलब इसको ग्राउंड के साथ आपको टच करना है और आपका यूएसबी 1.0 पोर्ट बना लेगा। तो चलिए हम फ़ोन को पहले कनेक्ट कर देते हैं। अब उसके बाद अपना सीपीयू यहाँ पे सेलेक्ट करना है गाइस। तो मैं यहाँ पे सीपीयू सेलेक्ट कर लेता हूँ 659। अगर इसमें FRP लगी हुई है, अगर इसमें अकाउंट लगा हुआ है तो भी आप इसको रिमूव कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे करने वाले हैं FRP, तो यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया। अब हम फ़ोन को कनेक्ट करेंगे गाइस। तो यहाँ पे अभी फ़ोन हमारा कनेक्ट नहीं है फिलहाल, तो पहले आप फ़ोन को कनेक्ट कर लें। तो मैं यहाँ पे टेस्ट पॉइंट से टच कर रहा हूँ और यहाँ पे फ़ोन को कनेक्ट करूँगा गाइस। ये मैं आपको पोर्ट भी, भी दिखा दूंगा। ये देखिए कॉम हमारा पोर्ट यहाँ पे बन चुका है गाइस। अब सिंपल और सिंपल हमें क्या करना है, आपको डिवाइस मैनेजर में मैं दिखा सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे डिवाइस मैनेजर को भी एक बार खोल लेता हूँ कि हमारा पोर्ट बना है कि नहीं बना गाइस। वीडियो थोड़ा सा बड़ा है पर फुल डिटेल के साथ है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो देखिए यहाँ पे पोर्ट भी बन गया है। अब सिंपल और सिंपल हमें क्या करना है, यहाँ पे इरेज FRP पे क्लिक कर देना है। कॉम हमारा बन चुका है, ये ड्राइवर नहीं होगा तो आपका काम नहीं करेगा गाइस, और बहुत ही कम समय में हमारी यहाँ पे अनलॉकिंग हो जाएगी, FRP remove हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी मैं आपको ये भी काउंट करके दिखाता हूँ हमेशा कि कितने समय में इसका रिजल्ट निकलता है गाइस। तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को अभी मिल जाएगा। तो अब ये फास्ट बूट मोड पे एक्चुअल इसका जो बूट लोडर होता है वो लॉक होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। तो आप बूट लोडर को अनलॉक करने की कोशिश ना करें किसी भी एनी टूल से, नहीं तो आपका फ़ोन लोगों पे या तो डेड हो सकता है गाइस। तो ये बहुत ही सेफ तरीका है, बहुत ही सेफ मेथड है एनी हवाई की आप FRP remove कर सकते हैं बिना किसी डेड रिस्क के गाइस।
तो अभी हमारा ये डन हो जाएगा, वेटिंग फॉर फास्ट बूट अभी यहाँ पे कर रहा है ऑटोमेटिक। और यहाँ पे देख सकते हैं only 44 second guys, only 44 second में आपकी FRP जॉब डन हो गई है। अब मैं यहाँ पे अपने मोबाइल स्क्रीन में लेकर चलूंगा और आपको दिखाऊंगा कि हमारी अनलॉकिंग हुई कि नहीं हुई गाइस। तो चलिए हम अपने फ़ोन स्क्रीन पे चलते हैं। यहाँ पे रिसेट हो चुका है। अभी देखते हैं कि हमारा FRP remove होता है कि नहीं होता है गाइस। अभी होनर पे स्टार्ट फिर से रिस्टार्ट हुआ है। ये वही फ़ोन है जैसा कि मैंने आपको स्टार्टअप में दिखाया हुआ था और बहुत ही कम समय में इसकी FRP remove हो गई। अब देखते हैं एक्चुअल में कि इसकी FRP remove होती है कि नहीं है गाइस। बूट कर रहा है। तो गाइस फाइनली फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है। अभी इसे करते हैं नेक्स्ट और देखते हैं कि हमारी FRP remove हुई कि नहीं हुई गाइस। तो यहाँ पे कर देते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे फ़िलहाल कर देते हैं स्किप, यहाँ पे कर देते हैं एग्री और यहाँ पे कर देते हैं एग्री और यहाँ पे भी कर देते हैं एग्री और यहाँ पे भी इन दो चीज़ों को कर देते हैं एग्री। नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ तक तो गाइस हमारा आ रहा था, यहाँ तक तो ऑलवेज हमारा आ ही रहा था। जैसे हम इसको स्किप बटन दबाते थे तो हमारी गूगल अकाउंट के लिए सिंगिंग के लिए एक मैसेज आता था। तो चलिए देखते हैं कि हमारी FRP remove हुई कि नहीं हुई गाइस। तो स्किप करते हैं और ये देखिए दोस्तों स्किप हो गया है। मतलब बहुत इजी तरीके से 44 सेकेंड में ओनली हमारी FRP remove हो चुकी है। अब देखते हैं फाइनली कि क्या पता लास्ट में जा कर के बैक हो जाए, तो इसलिए मैं इसको फाइनली आपको चालू करके दिखा देता हूँ कि एक्चुअल में इसके FRP remove हुई कि नहीं हुई। तो गेट स्टार्ट पे क्लिक करते हैं। अगर FRP remove हो गई होगी तो होम स्क्रीन आ जाएगा, नहीं होगा तो वापस से रिस्टार्ट हो जाएगा गाइस। तो देखते हैं, तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पे ओनली 44 सेकेंड में FRP remove हो सकती है। जॉब डन हो गया है, ओनली 44 सेकेंड में FRP remove हो गया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो like, subscribe, share. Thank you so much. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।